हेलो गाईज मेरा नाम है मारो और आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूप चैनल पर तो गाईज मैं फिर से आ गया हूँ आपके पास एक WWE की मसालेदार और चैटपटी न्यूज लेकर तो गाईज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं WWE के बिग सूपर स्टार्स जो की WWE में सबसे ज़्यादा अर्निंग करते हैं रेसल करके तो गाईज जैसा कि हम सब जानते हैं कि WWE always से एक money machine रही है जिसमें wrestlers जो काम करते हैं उनको अच्छा खासा पैसा पे किया जाता है बल्कि यहाँ तक कि NXT और जो lower cash के उनके wrestling wrestlers है उनको भी अच्छा खासा WWE पैसे प्रोवाइट करती है कि कि superstar को उन्होंने एक साल में कितने पैसे दिये हैं जिस चीज को WWE की official release करते हैं press conference में तो गाईज अभी हाले में वो press conference हुई जहां पर हमें WWE ने वो report जारी की कि WWE के 10 top 10 superstar कौन से हैं जिनको सबसे ज्यादा WWE ने पैसे पे किया था गाईज जैसा कि हम सब जानते हैं कि लगभग पिछले 10 years से ज्यादा टाइम से Brock Lesnar No.1 पे हैं जबकि entrance के मामले में सबसे कम हो आते हैं WWE में लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं कि 2024 में Brock Lesnar जो थे होगा 200 करोड के आसपास guys WWE में Brock Lesnar ही No.1 पे हैं उसके बास जो रोमन रेंज हैं वो है 8 उसका एक अलाग payment है लेकिन ये WWE का मतब पैसा है जो WWE ने पे किया है Roman रिंस को इसके बाद WWE के थर्ड नंबर पे हैं खुद ट्रिपल अच है गाइस ट्रिपल अच ने भी अच्छा खासा मतब अरुनिंग किया था वो किये थे लगवख 7.5 के आसपास जो की निकलता है लगवख 75 से 80 करोड के आसपास जहां पर मतब थर्ड नंबर पे हैं उसके पास guys बड़े बहुत बड़े बड़े सूपर स्टार हैं जैसा के रेंडी ओटन हैं AJ स्टाइल हैं जॉन सीना हैं और कई सारे सूपर स्टार्स हैं डबड़े में जो मतब अर्निंग की चीजें हैं वह गाइस मतब एक ही चीज़ पर डिपन नहीं होती कि मतब वह रेसलिंग करके ही पैसा कमाते हैं उसके साथ साथ मर्चंडाइस भी सेल करते हैं अलग तरीके से मतब जो कि बिजनेस मेकिंग है और पूरे वर्ड में वह चीज़ रन करती हैं तो इस रिपोर्ट में तो ब्रॉक लेशनर ने बाजी मारी लिए लेकिन गईस आप डबड़वी में ब्रॉक लेशनर बहुत कम हमें इंटरेंस देखनों के मिलते हैं उसके बाद भी वह जब एक- चीज मिलियन डॉलर मतलब इतना करते हैं जितना वह करते हैं उसमें तो कई सारे बड़े-बड़े सूपरस्टार्स आ जाए बाकी निउस यही थी अगर आपको निउस पसंद आई हो या निउस से रिलेटर कुछ थाट हो तो नीचो कॉमेंट में बता सकते हो बाकी वीडि झाल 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 झाल